बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और इनका वोट शेयर बड़ा है, कांग्रेस का वोट शेयर घटा है, घटा है। अब तक की ऐसी लैंडस्लाइड विक्ट्री किसी के अंडर नहीं हुई। और ये था कि कांग्रेस जब अपना पूरा दमखम लगा दिया, वहां आम आदमी पार्टी भी खड़ी थी, ये भी खड़ी थी। देखिए गुजरात ने मोदी जी के अंडर ट्रांसफॉर्मेशन होते देखा। आपको एक छोटी सी स्टोरी बताता हूँ, ये भी सच्चाई है, ये आपको काफी लोग नहीं जानते होंगे। 95 में देखिए मोदी जी का अगर आप बैकग्राउंड देखें, ये शुरू से आरएसएस के स्वयंसेवक थे, फिर ये संगठन मंत्री रहे, संगठक रहे हैं, प्रचार प्रमुख रहे हैं, कई सारे इन्होंने ऑर्गेनाइज प्रचारी प्रभारी रहे हैं। तो उन्होंने कई सारे ऑर्गेनाइजेशनल जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती वो देखी है। उस दौरान ये हर स्टेट में घूमे हैं, कभी हरियाणा का रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल गई, कभी कभी दिल्ली की मिल गई, कभी कहीं की मिल गई। ये गुजरात में नहीं थे, मोस्टली गुजरात के बाहर थे। इन्होंने बीस एक साल हर गली कोचा मोहल्ला छाना ये काम करते हुए इंडिया का मोस्टली। उसके बाद फिर 1995 में इन्हें गुजरात भेजा गया, ये आपको सच्चाई बता रहा हूँ। और 97 में ये भी सच है कि इनको गुजरात से वापस आना पड़ा, क्योंकि गुजरात के जो इनके रेवोल्यूशनरी आइडियाज थे उसको लेके गुजरात की बीजेपी में सहमति नहीं थी। कह रहे भाई ये बात क्या कर रहा है, ये बंदा तो बहुत आगे की बात कर रहा है, नहीं नहीं ऐसे नहीं चलेगा, हमें इलेक्शन देखना है अगला। और ऐसी अनुकंपा हुई कि 2001 में इन्हें वहां का सीएम बना के भेजा गया। जिस आदमी को 1997 में भगाया गया, लिटरली वहां से जाना पड़ा, 2001 में वो सीएम बन के वहीं जाते हैं। अब सीएम में इनका एक्सपीरियंस करीब 15 साल था और पीएम में इनका एक्सपीरियंस करीब 8-10 साल हो गया। अगर आप ये एक्सपीरियंस ज्वाइन मिलाए तो 45 से 50 साल का experience as a politician on the ground organisation, that is स्वयंसेवक प्रचारक सोसाइटी पे, गली के गली के गली कोचा मोहल्ले पे, फिर आप 15 साल सीएम रहते हैं, फिर आप 10 साल करीब करीब पीएम रहते हैं। इस एज में इतने एक्सपीरियंस का पॉलिटिशियन पूरे भारत में कोई नहीं है। There is nobody of this biodata. Sonia Gandhi ji को कंपेयर करिए, नहीं है। मल्लिकार्जुन खड़गे को कंपेयर करिए, नहीं करिए। सीपीएम का कोई भी नेता उठाइए, नहीं है। एक पॉलिटिशियन इस लेवल का नहीं है। उसके अलावा आरजू जी 8 साल से कोई छुट्टी नहीं ली, सुनिएगा, 8 साल से कोई छुट्टी नहीं ली। जब ये जब ये पीएम हाउस में आए तो वो 6-7 मकान होते करीब, मतलब ना 6-7 है, उसे लोक कल्याण मार्ग कहते हैं। अब अंदर कहाँ रहते नहीं मुझे नहीं पता, मैं कभी गया नहीं हूँ। तो वहां पे जब ये आए मोदी जी, सबसे पहले इन्होंने पता क्या काम किया, उन्नीस ट्रक 19 ट्रक सामान वहां से निकलवाया, निकलवाया। कहता मुझे इसकी क्या जरूरत, मैं तो इसके, ये तो मेरे काम का ही नहीं है सामान। अब भी एक कमरे में रहते हैं, इतना मतलब मेंशन है वो 6-7 मेंशन मान लीजिए आप, रहते हैं एक कमरे में। जैसे प्रचारक का जीवन था अब भी वैसे ही जीवन। आपको एक और चीज बता दूं, लोगों को नहीं पता होगा या काफी को पता भी होगा, ये जो दाल चावल खाते हैं ना, खुद लेते हैं, इसके पैसे खुद देते हैं। एलपीजी अपने पैसे की लेते हैं, इनका एक नौकर है जिनका खाना वाना बनाता है उसकी सैलरी खुद देते हैं। अपने जूते कपड़े मोजे भी खुद खरीदते हैं।
ठीक है जी। खा सरकार से जो सरकार भारत इतना बड़ा देश क्या दे रहा है प्रधानमंत्री को एक रहने का घर, वो भी इसलिए क्योंकि एसपीजी का प्रोटेक्शन एक प्रोटोकॉल है उस घर का और शायद बिजली का बिल, पता नहीं बिजली का बिल भी हो सकता खुद देते हो, ये मुझे नहीं पता। पर दाल, चावल, चीनी, आटा, गेहूँ, नौकर की तनख्वाह, दूध, चाय पत्ती, मोजा, जूता, कपड़ा अपने पैसे से खरीदते हैं। गुजरात में जब थे जितना पैसा इकट्ठा हुआ वो तो दिया है वो अपने एम्प्लॉइज को सबको, भाई इनसे बेटियों की शादी करना, तोशा खाने में जो है उसमें education of the girl child पे लगा दिया सारा।
हुँ।
यहाँ he has not taken a छुट्टी for last eight years now, एक छुट्टी नहीं ली, एंड ही is uncorruptible, ये सबको पता है। और भारत जैसे देश में आप पे एक करप्शन का इल्जाम ना लगना almost in 45 to 50 years of political career is almost impossible. And here is the man जिस पे वो इल्जाम नहीं है। टिकाना तो दूर की बात है आरज़ू जी, पहले लगे तो सही, आज तक कोई लगा नहीं पाया। अब जब ऐसे व्यक्ति है और इनका मंत्रा क्या है, डेवलपमेंट डिलीवर्ड, नहीं तो क्या होता है, देखिए जी हम 2030 में आपको ये दे देंगे।